अब हम आपको दे रहे हैं सम पराग्राफ कुछ पराग्राफ के लिए और ट्रांसेंट के अभ्यास के लिए इस आर ये दोनों भाषाओं में हैं इन बोथ हिंदी एंग्रिश हिंदी और अंग्रेजी के अंदर और आप ट्रांसेट के सकते हैं इनने अपने अफशकतर के नियुंगा साहर χानने की आप हिंदी से एंग्रिशous एंड वाइसा इसका उड़िटा इंग्रिश से हिंदी में भी इसको ट्रांसेट कर सकते हैं इस प्रेक्टिस हैट विल सैटेनली वी हैफुल पूर था कैंडिटेट्स यह जो प्रेक्टिस हैट है उन अभ्यारतियों के लिए बहुत अव्योगी है जो इच्छा कर रहे हैं और ट्रांसेटर जोग्स ट्रांसेटर की जोग के लिए या एक्जांस या प्रेक्षाओं के लिए जिनको कंडेक्ट करते हैं एससे उन भी अर्थियों के लिए बहुत आवश्रक हैं इससे पहले यू मुस्त रीड आपको पढ़ना चाहिए सम ट्रांसेट्रांसेटर प्रेक्षाट्स स्टार्पिश आप उसको हिंदी में ट्रांसेट कर सकते हैं Paragraph 1. Restlessness among the students of colleges and universities, culminating in discipline, has stemmed from their deep-rooted feeling that their views and aspirations are ignored by their elders, politicians and administrations, teachers and educationists. The situation has been aggravated by a sense of insecurity among them. It is high time that sincere efforts must be made and concrete steps taken to analyze and solve their genuine problems. Paragraph 1. Restless चप्रिक्शे ने करने में गए हिन्दी से इंग्लिश के नरु हमारे देश के सामने एक बहुत बड़ी समस्य संकिन, धार्मिक और भार्ढ़ी मदविद्यों को दूर करने के लिए एक राष्टे दिश्टी के विकास की है, इस कारे में भी श्री विडाल ले है, निनाएक भाग ले सकते हैं। Translationist की, one of the most pressing problems facing our country is the development of national outlook overriding periocular, religious and linguistic constitution. In this task, the universities can and should play a decisive part. Paragraph 3. Try to translate it into Hindi. कोशिश करें इसको हिंदी में ठास्टे करनेगी. Autonomy in academic matters does not mean that universities should be obvious of special need. In fact, universities are set up for the satisfaction of certain felt needs of society and they have to be fully sensitive and responsive to them. Translationist की, शिक्षा में स्वायत्ता का आर्थी है नहीं है कि विशविद्याले विशिश आवशक्ताओं के प्रति धिहान ही ना दे. वस्तुताहा विशविद्यालियों के इस्था अपना स्रमाज की कुछ आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए हुई है और इन्हें इन आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए सजग रहना चाहिए. और जादा प्रैक्टी सेट के लिए कि विजिटिंग आप हमारे पास आते रहें और अगर आपको यह पोस्ट अच्छे लगे और इस वाक्यों के लिए आगे भी हमें सब्सक्राइब करते रहें थैंक्स धन्यावाद. झाल